ये रिष्टा क्या कहलाता है नारा के हाथ लगने वाला है एक बहुत ही एहन सबूत जो कि खोले गाहकारती की असली मदर के मौत की सच्छाई स्टार प्लास के लॉंगिस्ट वानिक शो ये रिष्टा क्या कहलाता है के आने वाली एपिसोड में बहुत बड़ा ट्विस्ट आने वाला है जहां सुरेखा को नारा के लिए गोईंका फैमली में इतनी जादा एहमियत देखकर काफी जादा जलन होती है दादी नारा को रोकने की कोशिश करती है वो उन्हें कहती है कि कीर्थी की शादी में नारा इतनी जादा लाइन लाइन लाइट ना बढ़ो रहे और कीर्थी को सारे फैसले ले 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 इस पर नारा मान जाती है लेकिन खुछ तेर बार नायरा के हाथ कार्टी की असली मा यानी सौम्या गोइंका की रिपोर्ट लगती है जिसे देखकर नायरा शौट हो जा भी है इस रिपोर्ट से नायरा को ये पता शुलता है कि कार्टी की मा की हालत बहुत खराब है नायरा दादी से इस बारे में पूश्टी है जैसे ही दादी सौम्या का नाम नायरा के मूँ से सुन्टी है उन्हें शौक लगता है वो उससे कहती है कि वो घर के गड़े मुर्दे ना उखाड़े और इस वर कीर्थी की शादी को खराब नं करे दादी नाइरा से कहती है कि अगर उसने इस मामले में थोड़ी सी भी तांग लड़ाई तो इससे कार्तिक और मनीश के रिष्टों में गलत पैमी पैता हो सकती है इसलिए ये सब सुनकर नाइरा शान्थ हो जाती है देखना इंडरिस्टिंग होगा कहानी में आगे क्या होता है आपको क्या लिखता है कमेंट कीजिए और उस कहानी में और क्या होता है ये जानने के लिए सब्क्राइब करें हमारा चानल टीवी प्राइम टाइम फिल्दी